किसान भाइयों, आज आपको बताएँगे भिंडी की खेती के बारे में, वो भी जून जुलाई में आप कैसे कर सकते हैं। वो भी इतना सारा गर्मी अभी चल रहा है, क्योंकि इसके बाद बरसात का मौसम आ जाएगा और गर्मियों का अभी जो लगाइएगा वो बरसात में काम देगा। और इसके लिए आप भिंडी का खेती बहुत आसानी से कर सकते हैं। और भिंडी के फल में आयोडीन की मात्रा अधिक होती है, तो भिंडी का सब्जी कब्ज रोगी के लिए विशेष गुणकारी होता है। ऐसे तो भिंडी सालों भर खाया जाने वाला फसल है और इसमें अभी तो महँगाई ज़्यादा रहता है, क्योंकि इस साल भिंडी लगाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ा है। अगर आपको पूरा वीडियो देखना है शुरू से अंत तक तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। भिंडी के लगाने के लिए आपको इसके लिए मिट्टी की आवश्यकता होगी, जो कि दोमट बलुई मिट्टी होनी चाहिए। इसमें आपको भिंडी लगाने के खेत में है रो कम से कम दो बार तीन बार गहरी जुताई कर दीजिए, जिससे खेत समतल हो जाए, एकदम समतल। जब भुरभुरी मिट्टी बन जाए तो उसमें नमी का मात्रा भी बना रहेगा, क्योंकि बारिश थोड़ा ना थोड़ा हो ही रहा है। अगर नहीं बारिश हो रहा है तो पहले नमी बना ले, उसके बाद उसमें गोबर की खाद बहुत अच्छा सड़ी हुई डाल दे, क्योंकि दो तीन साल का सड़ी हुई गोबर की खाद जैसे ही उसमें डालिएगा और जुताई कर दीजिएगा तो बहुत अच्छा फ़ायदेमंद होगा। भिंडी की खेती के लिए उपयुक्त तापमान सत्रह से पच्चीस डिग्री तापमान के बीच होना चाहिए, जो कि बहुत अच्छा है। ऐसे तो अंकुरित होने के लिए सत्रह डिग्री चाहिए, लेकिन अभी गर्मी है, गर्मी में तो ऐसे तो आप लगा दीजिएगा, गर्मी में तो बहुत ज़्यादा मुनाफा भी होगा। ऐसे भिंडी साल में दो बार उगाया जाता है, एक जून जुलाई में अभी लगाया जाता है, एक फरवरी मार्च में लगाया जाता है। अभी वाला जो होगा एक दिसंबर, नवंबर दिसंबर में लगाया जाता है, जो कि कम थोड़ा उपज होता है। और इसमें अच्छी तरह जुताई कर दीजिएगा। और बीज की बात करें तो सात से दस दिन का समय लगता है एक बीज को जर्मिनेशन में। ऐसे तो हाइब्रिड बीज की बात करें तो बहुत सारी कंपनी इसे बनाती है, जैसे सिंजेंटा हो गया, नामधारी हो गया, वो बी एन आर हो गया, ये सब कंपनी का बीज आप ले लीजिएगा। वो सब प्राइवेट कंपनी है, पायोनियर भी बनाती है भिंडी का, जो आपके क्षेत्र में सबसे अच्छा वो भिंडी होता है जो कांटा जिसमें नहीं रहता है, इसलिए कांटा धारी बीज वाला नहीं लीजिएगा, बिना कांटा वाला लीजिएगा। गर्मी में भिंडी की बुआई कतारों से में करनी चाहिए, कतार से कतार की दूरी चालीस से पचास सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी बीस से पच्चीस सेंटीमीटर होना चाहिए। पौधे के फैलने के लिए पर्याप्त ज़मीन होना चाहिए। बीज दो तीन सेंटीमीटर बुआई अंदर करना चाहिए, उसमें कार्बेंडाजिम प्रति किलो के हिसाब से डाल देना चाहिए। ऐसे तो बीज की बात करें तो सरकारी कंपनी की बात करें तो पूसा ए फोर के नाम से आता है, जो महू रोगों से बचाव के लिए वो बनाया जाता है, उसमें नहीं लगता है ये सब प्रजाति। वो उन्नीस सौ पंचानवे में बनाया गया था। ऐसे तो हरा मच्छर फूद का लक्षण आपको दिखाई दे तो उसमें दवा का प्रयोग करें। ऐसे बहुत सारा जो दवा होता है, परभानी क्रांति के नाम से एक बीज आता है जो पचास दिन में फल आना हो जाता है। पंजाब सात के नाम से आता है, अर्का है, अर्का अनामिका के नाम से आता है, वर्षा उपहार के नाम से आता है।
हिसार उन्नत के नाम से आता है, जो आपको अच्छा लगे वो सब ले लीजिएगा। अगर आपको अच्छा नहीं लगे तो आप प्राइवेट कंपनी का बीज ले सकते हैं। प्राइवेट कंपनी का बीज आराम से आपको मिल जाएगा कोई भी सर्फ पे। वहाँ आपको सस्ता भी मिलता है थोड़ा, क्योंकि तीस परसेंट, चालीस परसेंट लेस रहता है। और भिंडी की बुआई की जानकारी, बीज की बुआई आप अढ़ाई से तीन किलोग्राम असिंचित अवस्था में पाँच से सात किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के दर से आप संकर बीज ले सकते हैं। और बीज बोने से पहले खेत की तैयारी दो तीन बार जुताई कर देनी चाहिए। ऐसे दो तीन बार जैसे ही जुताई कीजिएगा तो वो जुताई के बाद आप उसमें अच्छे तरह से खाद मिक्सर डाल दीजिए, जितना हो खाद आपके पास हो। साठ के जी पोटास मतलब यूरिया डालिए और चालीस चालीस के जी पोटास और डीएपी डालिए। जैसे ही ये सब डालिएगा तो आधा भाग पहले डाल दीजिएगा खेत में और आधा भाग बचा लीजिएगा। आधा भाग को जब वो पच्चीस तीस दिन का हो जाएगा तब आप डालिएगा।